मैं बिल्कुल ये नहीं कहता हूं कि आकाश ऐसी गलती कर रहा है, एलन ऐसी गलती कर रहा है, मोमेंटम ऐसी गलती कर रहा है, रेजोनेंस ऐसी गलती कर रहा है, फिर जी ऐसा मुझे नहीं कहना किसी के बारे में। लेकिन अगर ऐसा हुआ तो प्रॉब्लम है। बच्चों अभी 18 डेज बचे हुए हैं एग्जैक्टली अगर देखा जाए तो, और अगर आज को छोड़ दिया जाए और 17 को छोड़ दिया जाए तो 17 डेज हैं। और इस टाइम थोड़ा सा you know patience बच्चों का जो उम्मीद में बैठे होते हैं कि काफी अच्छा वो करेंगे और अच्छा हो नहीं रहा होता है तो थोड़ा जवाब देने लगता है। और उन बच्चों का जो 600-700 स्कोर कर रहे हैं, 700 के आसपास स्कोर कर रहे हैं, वो थोड़ा Overconfidence में चले जाते हैं। तो इसमें मैं दोनों को कैटर करूंगा, लेकिन ज्यादातर जो बातें करने वाला हूं कि Overconfidence Kills, ये जो हेडिंग दिया है मैंने थंबनेल, इस पे ज्यादा बात करने वाला हूं। ओवर कॉन्फिडेंस कैसे आपको नुकसान पहुंचा सकता है। लेकिन मैं नीचे वाले मार्क्स के स्टूडेंट के लिए भी बात करूंगा, क्योंकि वीडियो जब बनाता हूं छोटा ही वीडियो होता है, तो सारे स्टूडेंट सोच सकते हैं या पेरेंट्स सोच सकते हैं कि उनके लिए कुछ ना कुछ होगा, क्योंकि मैं कुछ ना कुछ देता हूं इस वीडियो में। तो आगे बढ़ने से पहले बताऊं कि मैंने पूरा अपना 17 जुलाई तक सारे शेड्यूल कैंसिल कर रखे हैं टूर वगैरह के, तो मैं एवरीडे बेसिस पे आप लोग के लिए काम कर रहा हूं। कोशिश कर रहा हूं कि थोड़ा अपलिफ्टमेंट हो और आपको फायदा होगा तो नेचुरली मुझे फायदा होगा, क्योंकि मैं ये चैनल बनाया हूं आप लोग के लिए। 7:30 पे लाइव मैं आ रहा हूं, न्यूमेरिकल डिस्कस कर रहा हूं। दो टॉपिक हो, हो गए हैं जिसमें यूनिट्स एंड मेजरमेंट और एक Kinematics. आज मैं laws of motion कवर करने वाला हूं। ये वीडियो का मैं एक Playlist बना दिया हूं, जिस Playlist में हमने रखा है टारगेट NEET 2022। उस Playlist में ये क्वेश्चन आपको मिल जाएंगे। अगर आप मैसेज करते हो तो मैं लिंक भी दे दूंगा। टेलीग्राम पे इसको सारे जो वीडियोस हैं उसके लिंक मैं डाल देता हूं, तो Telegram Channel पे आप फॉलो कर लीजिए, आपको सही रहेगा। उसमें काफी और चीजें भी देता रहता हूं, बाकी इंस्टा ट्विटर सब पे देता हूं, लेकिन इन सब पे आपको जाने की जरूरत नहीं है। तो अब आ जाते हैं टू the point कि Overconfidence Kills. मैं बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट को जानता हूं और बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट मेरे यहां पढ़ भी रहे हैं जिन्होंने पिछले साल डिफरेंट डिफरेंट टेस्ट सीरीज में 690, 700, 650, 630 स्कोर किया और आखिर के एग्जाम में वो 590, 570 इस तरह से हो गए। तो ये क्या दर्शाता है? ये काफी कुछ दर्शाता है। और मैं आपको थोड़ा सा एक इंटरनल बात भी बताऊंगा जो हम Test Paper बनाते टाइम करते हैं। अब मैं बताता हूं इसमें प्रॉब्लम कहां होती है। प्रॉब्लम होती है कि कुछ बार जब हम Online Test Series दे रहे होते हैं तो एक प्रॉब्लम तो हो जाती है कि हम सीधे-सीधे बहुत ऑनेस्ट नहीं रहते, फ्रैंकली स्पीकिंग, थोड़ा इधर उधर हेल्प ले लेते हैं। दूसरा ये होता है कि Online Test Series में questions का रैंडम सिलेक्शन होता है एंड रैंडम सिलेक्शन वाले questions बहुत हद तक जस्टिफाई नहीं कर पाते किसी टेस्ट को। सारे चैप्टर, सारे सब चैप्टर को वो रिप्रेजेंट नहीं कर पाते और ये एक बार नहीं बार बार ऐसा होता है। मैं आप सबको एक पूरा क्लियर एग्जांपल दे देता हूं इस बार JEE स्टार्ट हुआ, आई थिंक 25 को उसका पहला पेपर था, 24 को आर्किटेक्ट वाला था, या JEE मेंस का जो भी पहला पेपर था वो देख लेना। पहला पेपर का डिस्कशन मैंने ही किया था। पूरे JEE में सिर्फ 25 क्वेश्चंस करने होते हैं बच्चों को। 25 क्वेश्चन में 4 क्वेश्चन ग्रेविटेशन का आ जाना, बहुत टेक्निकल बात बता रहा हूं, सारे स्टूडेंट समझेंगे और पेरेंट्स भी समझ सकते हैं। एक छोटा चैप्टर जो 4 से 6 घंटे में पढ़ा दिया जाता है, जिसकी ओवरऑल, अ, अ, वैल्यू होनी चाहिए ज्यादा से ज्यादा एक क्वेश्चन, उस चैप्टर से 4 क्वेश्चन JEE मेंस में आ गया। अब वो कभी भी किसी भी, अ, हालत में कोई अगर समझदार पेपर सेटर बनाता तो ऐसा नहीं कर सकता था, जिंदगी में ऐसा कोई पेपर नहीं आया होगा। लेकिन कंप्यूटर देवता ने उसको रैंडमली चूज किया और आ गए 4 क्वेश्चन। इसी तरह जितने भी क्वेश्चंस ऑनलाइन होते हैं उसमें random selection of test papers होता है। तो वहां पे कई बार आप अच्छा कर रहे होते हो, लेकिन जो रियल रिप्रेजेंटेशन होता है कुछ कुछ चैप्टर्स का, वहां वो मिसिंग हो जाती है। अब अगर आपके 10 क्वेश्चन ही ऐसे गलत हो जाएं तो आपको 10 क्वेश्चन गलती का मेन एग्जाम में तो 40 नंबर तो ऐसे कम हो गए अगर आपने छोड़ दिया उनको, और अगर वो गलत हो गए तो एक एक सबका माइनस यानी 50 नंबर आपके कम हो जाएंगे। अब इमेजिन करो अगर आप 650 अपने टेस्ट में ले रहे हो और पांच दस क्वेश्चन गलत कर दिया तो आपके 600 नंबर पे आ गए, और सेम विद you know और ज्यादा नंबर पे ऐसा हो सकता है। एक और टेस्ट सीरीज में गड़बड़ होती है मुझे, क्योंकि मैं टेस्ट सीरीज खुद बनाता हूं, खुद पेपर सेट करता हूं ज्यादातर, तो मुझे पता है। कई बार जब हम एक टेस्ट बनाते हैं, बहुत टेक्निकल बात फिर बता रहा हूं आपको, जब हम टेस्ट बनाते हैं तो एक साथ हम 4 सीट ऑफ पेपर लेके बैठते हैं और हमने अपना एक क्वेश्चन बैंक बना रखा होता है। अब क्वेश्चन नंबर 5 मैंने दिया पेपर 1 में, तो क्वेश्चन नंबर 7 मैंने पेपर 2 में दे दिया, और क्वेश्चन नंबर 8 मैंने 3 में दे दिया, और क्वेश्चन नंबर 10 या 12 उसी के आसपास मैंने पेपर नंबर 4 में दे दिया। तो अब क्या हुआ, अक्सर जो क्वेश्चन का सीक्वेंस होता है, एक कॉन्सेप्ट पे 10 क्वेश्चन, अगले कॉन्सेप्ट पे 10 क्वेश्चन, अगले कॉन्सेप्ट पे 10 क्वेश्चन। तो क्या हुआ कि चारों पेपर में एक ही कॉन्सेप्ट का डिफरेंट डिफरेंट क्वेश्चंस गया, एक ही कॉन्सेप्ट के डिफरेंट डिफरेंट क्वेश्चंस गए। तो आप चारों पेपर भी वाला अगर सॉल्व कर लिया आपने तो you haven't got the true representation of the whole syllabus, whole chapter. अगर आपने एक में अच्छा किया तो आप चारों में अच्छा कर रहे हो। बेटा यहीं पे मिस्टेक हो जाती है, यहीं पे मिस्टेक हो जाती है। प्लीज ऐसा बिल्कुल ना करें। अगर एक ही पैटर्न, एक ही किसी का टेस्ट सीरीज आप फॉलो कर रहे हैं और उसमें ये गलती हुई, मैं बिल्कुल ये नहीं कहता हूं कि, अ, आकाश ऐसी गलती कर रहा है, एलन ऐसी गलती कर रहा है, मोमेंटम ऐसी गलती कर रहा है, रेजोनेंस ऐसी गलती कर रहा है, फिर जी ऐसा मुझे नहीं कहना किसी के बारे में। लेकिन अगर ऐसा हुआ तो प्रॉब्लम है, और फिर आप हो सकता बहुत अच्छा स्कोर करो टेस्ट में, क्योंकि एक में अच्छा है तो अगले में भी आएगा, और फिर आप मेन टेस्ट में आपके साथ धोखा हो सकता है।
आज अगर 17-18 दिन बचा हुआ है NEET में, तो भी अभी भी आप ऐसा मत सोचें, क्योंकि कुछ लोग आपको राय देने आ जाएंगे कि अब नई टॉपिक नहीं पढ़ना चाहिए। हालांकि इस पे वीडियो मैं कल दे रहा हूं, लेकिन आप, आप अभी भी नए कॉन्सेप्ट सीख सकते हो। If you know some concepts, एक एग्जांपल बताता हूं। मान लो आप motional EMF induce electromagnetic induction में मोशनल ईएमएफ एक टॉपिक होता है, उसमें आपको, अ, पता है कि मोशनल ईएमएफ एक, अ, रॉड पे बीएलवी आ जाता है अगर सब परपेंडिकुलर हो, बच्चे समझ रहे होंगे। तो कौन सा टर्मिनल पॉजिटिव होगा, कौन सा टर्मिनल नेगेटिव होगा, ये अगर आपको क्लियर ना हो तो कर लो क्लियर। इस पे डिफरेंट डिफरेंट questions बनते हैं, अगर क्लियर नहीं हो तो दोबारा कर लो क्लियर, प्लीज कर लो, क्योंकि आप अभी टाइम है आपके पास, अभी ये अब नहीं सोच सकते टाइम कम है। और सबके सजेशंस मत मानिए, क्योंकि दुनिया में काफी लोग ने कंपटीशन देखा ही नहीं, उनके उनको दर्द नहीं पता, उन्हें बस लाइटली लेते हैं, क्योंकि बोल देते हैं अरे कुछ नहीं होता। एक बच्चा पूरे साल ताकत लगा रहा है, कुछ कुछ बच्चे कई ड्रॉप लिए हैं, आप ऐसे कैसे बोल सकते हो कुछ नहीं होता, जाओ मस्ती से, चिंता मत करो, सब अच्छा होगा। अरे ऐसा अच्छा नहीं होता होता, पढ़ने के बाद तो अच्छा होता ही नहीं, ऐसे कैसे अच्छा हो जाएगा? तो कुछ भी बोल देते हैं। हालांकि इस पे मैं वीडियो कल बनाऊंगा, लेकिन बेटा आप लोग याद रखना कि ओवर कॉन्फिडेंस मत होना। अब आ जाते हैं लोअर मार्क्स स्कोर करने वाले। जो लोअर मार्क्स स्कोर, स्कोर कर रहे हैं वो अभी भी इस टेंशन में है कि 17 के बाद क्या करेंगे। अरे 17 के बाद वाली चीज 17 के बाद छोड़ो ना यार, तब सोचेंगे। अभी कुछ भी और आप नहीं सोचोगे, कुछ भी नहीं सोचना है आपको। अगर कुछ भी सोच लिया तो पाप कर दिया आप लोगों ने। 17 के बाद सोचेंगे। और अगर अभी आप 300-250 लेके आ रहे हो तो अपनी आप रैंकिंग देखो, 50 परसेंटाइल जाते जाते 130 नंबर आ जाता है। यानी अगर 16 लाख बच्चे लास्ट ईयर एग्जाम दिए तो 8 लाख बच्चों के मार्क्स 150 भी नहीं आए थे, 130 भी नहीं आए थे। If you are scoring 300 तो you will be among 5 lakh, 6 lakh, 7 lakh students out of 16 lakhs. तो काफी हद तक आपने डिफरेंशिएशन क्रिएट कर रखा है। Now please don't worry. वो वाला वरी नहीं कि मैंने कहा कि अच्छा हो जाएगा, अच्छा अच्छा नहीं होता अपने आप। Now don't worry after exam situation, worry about seventeenth situation. और फिर आप करके देखना, आपको बहुत अच्छा लगेगा और आप बढ़िया परफॉर्म करोगे। 7:30 पे मिलते हैं। Bye bye, thank you.